रादानी दिली में लगातार जो पल्यूशन है उस पे थोड़ा सा इजापा जरूरा है लेकिन जो पल्यूशन है वो कम नहीं हुआ इस वक्त अगर हम बाग करें तो हम इस वक्त सरोजीली नगर में खड़ें और यहां से महच कुछ किलोमेटर की दूरी पर लोधी रोड है औ जो पल्यूशन है जो एर क्वाल्टी है वो तीन सो एक है जाहिर सी बात है कि जो एप के माध्यम सा आप देख रहें कि किस तरीके से जो पल्यूशन है उसमें अभी तक कोई भी कमी नहीं आई है दिली के तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर पल्यूशन लगातार बढ़ा हुआ और साथी साथ अगर मैं आपको एरपोर्ट की बात कर रहा हूं तो मैं एरपोर्ट का आपको दिखाता हूं कि एरपोर्ट पर इस वक्त हालात क्या है इस वक्त आप एरपोर्ट पर देख सकते हैं जो एर क्वाल्टी है वो 273 कहीं ने कहीं होडी से सुधारी हुई यहां पर अगर लोधी रोड की बात करी जाए तो 301 है और एरपोर्ट की बात करी जाए तो आप देख सकते हैं एरपोर्ट पे 253 और दूसरी जगाओं के आब भी मैं आपको बात करता हूँ आईएटी दिल्ली और इस वक्त अगर एर क्वालिटी की बात करी जाए तो 304 है जाइब सी बात है जो pollution है उसमें अभी तक कमी नहीं आई क्योंकि जो हवा है राजदानी दिली में वो दो-चार दिन से रुकी हुए जिसकी बज़े से राजदानी दिली वालों को फिर से pollution की मार झेलनी पड़ी अगर मैं आस्मान आपको दिखाऊंगो तो पूरी तरीके साथ देख से कि जो आस्माने वो साफ नहीं है सूर देता अला कि निकले हुए लेकिन जो आस्मान उसमें जो pollution की चादर है वो देखने को जरूर मिली आस्मान जो पूरी तरीके से साथ नहीं जो आए पराइस नहीं जो है वो घटा नहीं है लगातार उसी तरीके से बना हुआ है जिसकी वजह से झाल झाल